हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 3.2 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। State whether the following statement are true and false. हमें देखना इस इन स्टेटमेंट्स में से हमारा कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स है। पहला क्या कह रहा हमारा, the sum of three odd number is even. भाई अगर हम तीन ऑड नंबर का सम करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, इवन आ जाएगा। ऑड नंबर हमारे क्या आते हैं, जो one three five seven nine eleven thirteen, या हम कह सकते हैं जो दो की टेबल में नहीं आती, टू की टेबल में नहीं आती, उसको हम ऑड नंबर्स कहते हैं। अब थ्री ऑड नंबर का हम सम करेंगे, ठीक है। चलो हमने पहले लिया थ्री, एक हमने लिया फाइव, एक लिया हमने सेवन। क्या इनका सम हमारा इवन आ रहा? देखो फाइव और थ्री एट, एट और सेवन कितना होता है फिफ्टीन, ये तो हमारा ऑड ही आ रहा। ओके, एक और देखेंगे हम फाइव सेवन प्लस नाइन, देखो सेवन नाइन और सेवन सिक्सटीन और सिक्सटीन और प्लस फाइव कितना होता है ट्वेंटी वन, ये भी हमारा ऑड नंबर आ रहा है। ओके, तो हम ये कह सकते हैं, कह रहा है sum of three odd number is even, भाई इवन में हमारा तो ऑड ही आ रहा है यहाँ, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, फॉल्स। अगर हम तीन ऑड नंबर का सम करेंगे तो हमारा ऑड ही आ रहा। ओके, तो ये स्टेटमेंट हमारा क्या हो जाएगा, फॉल्स हो गया, क्योंकि यहाँ बुक कह रही है, बुक वाला कह रहा है कि यहाँ इवन आना चाहिए, तो ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो गया। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं। The sum of two odd number and one even number is even. अब दो इवन नंबर और एक दो ऑड नंबर और एक इवन नंबर का सम हमारा क्या आएगा, इवन आएगा। तो देखते हैं odd number three plus five और इवन नंबर लेते हैं टू। इवन नंबर हमारा क्या होता है, ये two four six eight ten, जो टू की टेबल में आता है। ओके, देखो फाइव और थ्री एट और टू कितना हो जाए टेन, बिल्कुल ये तो इवन आ रहा है। चलो एक और लेते हैं, फाइव प्लस सेवन और एक और नंबर इवन नंबर फोर लेते हैं। सेवन और फाइव कितना होता है ट्वेल्व होता है और फोर सिक्सटीन, यस ये हमारा इवन ही आ रहा। तो ये स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो जाएगा। भाई जब हमने दो ऑड नंबर्स का और एक इवन नंबर का सम किया तो हमारा क्या आया, इवन ही आया। Okay, next, the product of three odd number is odd. अब प्रोडक्ट की बात कर रहा है, अगर मैं थ्री ऑड नंबर का प्रोडक्ट करूँगा तो हमारा ऑड ही आएगा। तो देखते हैं three into five into seven, three five जो कितना होता है भाई फिफ्टीन होता, इंटू सेवन, देखो सेवन फाइव जो थर्टी फाइव, सेवन वन जो seven three ten, one hundred five. बिल्कुल अगर हम तीन ऑड नंबर का प्रोडक्ट करेंगे तो क्या आएगा हमारा ऑड ही आएगा, जो हमारा वन हंड्रेड फाइव आ रहा, भाई फाइव आ रहा वंस प्लेस में, तो ये ऑड नंबर है, तो ये हमारा ट्रू हो जाएगा। Okay, Next, if an even number is divided by two the quotient is always odd. भाई अगर मैं किसी इवन नंबर को, इवन नंबर जैसे हमारा फोर्टीन इवन नंबर है, अगर मैं उसको दो से डिवाइड कर दूंगा, देखो टू सेवन जो कितना हो जाएगा फोर्टीन, तो क्या हमारा प्रोडक्ट ऑलवेज क्या आएगा, ऑड आएगा। यहाँ पे तो ऑड आ रहा है, बार बार ऑड ही आएगा। तो देखते हैं जरा टू, अगर मैं सिक्सटीन को करूँगा तो टू एट जो कितना हो जाएगा सिक्सटीन, यहाँ तो ऑड आ रहा है, यहाँ पे इवन आ जा रहा है। अगर मैं एक और को करूँ तो चलो ट्वेंटी टू को, तो टू इलेवन जो कितना होता है ट्वेंटी टू, यहाँ पे ऑड आ गए, तो ऑलवेज नहीं आएगा। यहाँ पे कह रहा है ऑलवेज ऑड, बिल्कुल ऑलवेज नहीं है, कभी कभी ऑड आ सकता है लेकिन ऑलवेज नहीं आएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा। ओके, क्योंकि हमारा इवन भी आ रहा ऑड भी आ रहा। Okay, next, all prime number are odd. भाई सारे जितने प्राइम नंबर होते हैं ऑड होते हैं। आप प्राइम नंबर जानते हो, प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जिसके ओनली टू फैक्टर होते हैं, वन एंड इटसेल्फ। देखो दो कितने फैक्टर होते हैं उसके, दो होते हैं, लेकिन two is the even prime number, ये इवन भी होता है और प्राइम नंबर भी होता है। देखो इसके दो फैक्टर होते हैं, वन और टू, तो all prime number are odd, तो हम कह सकते हैं फॉल्स स्टेटमेंट। देखो दो हमारा क्या होता है, इवन भी होता है और ऑड भी होता है, बाकी तो सब ऑड नंबर होते हैं, लेकिन टू एक ऐसा नंबर है जो इवन भी है और ऑड और प्राइम भी है, ठीक है, इवन भी हो प्राइम नंबर भी है। तो ये हम नहीं कह सकते हैं कि all prime number are odd, सब नहीं होते। Okay, two is even number. Prime number do not have any factor, बिल्कुल गलत है ये। प्राइम नंबर के दो फैक्टर होते हैं, one and itself. Prime number have only two factor, one and itself, जिस जैसे टू हो गए भाई, इसके फैक्टर टू होंगे, वन और इटसेल्फ प्राइम नंबर है। थ्री हो गया, वन और इटसेल्फ। फाइव हो गया, वन और इटसेल्फ। सेवन हो गया, वन और इटसेल्फ। तो only two factors, prime number का मतलब है ओनली टू फैक्टर, वन और itself. Okay, sum of two prime number always even. अब दो प्राइम नंबर का सम करेंगे, जैसे प्राइम नंबर का सम देखो, जैसे हमारा प्राइम नंबर टू हो गया, एक हमारा थ्री हो गया, इनका फाइव आ रहा, एक थ्री हो गया, एक फाइव आ गया, एट आ रहा। The sum of two prime number always even, भाई ऑलवेज तो नहीं आ रहा, यहाँ पे तो हमारा क्या आ गया, ऑड भी आ गया, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा स्टेटमेंट, ठीक है। Two is only even prime number, बिल्कुल ये ट्रू है। टू ट्रू टू हमारा एक ऐसा नंबर होता है जो हमारा प्राइम नंबर भी होता है और इवन नंबर भी होता है, ठीक है। All even number are composite number, all even number are composite number, ये फॉल्स हो जाएगा। कंपोजिट नंबर क्या है, जिसके बहुत सारे फैक्टर होते हैं, लेकिन टू क्या होता है, एक हमारा प्राइम नंबर होता है, ये इवन भी होता है और प्राइम भी होता है। ये कह रहा है कंपोजिट नंबर, जितने भी इवन नंबर है सारे कंपोजिट है, टू तो नहीं है कंपोजिट। कंपोजिट नंबर का मतलब होता है जिसकी बहुत सारे दो से ज़्यादा फैक्टर है, जैसे फोर किस किस से डिवाइड होगा, वन से होगा, टू से होगा, फोर से, दो से ज़्यादा फैक्टर है तो ये कंपोजिट नंबर। लेकिन टू क्या है, ओनली टू फैक्टर, ये हमारा प्राइम नंबर होता है और इवन तो ही। The product of two even number all even, product two even number, two into four कर दो, एट आ रहा है, बिल्कुल इवन आ रहा। फोर इंटू सिक्स कर दो, ट्वेंटी फोर आ रहा है, बिल्कुल इवन आ रहा। अगर हम एट इंटू टेन कर देंगे एट्टी, तो ये ट्रू हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। ओके।